नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बर आपको बहुत-बहुत सागत है, तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ Importance Company के आपडेट लेका हूँ, और इस वीडियो में आपको सारे जानकरे मिलेगा, Companies के बारे में, उसके साथ साथ आपको टेक्निकली चाट प्रेटन के भी जा कर सकते है, तो मेरे वीडियो हमेसा Education Purpose में होता है, आप सबी जानते ही है, जो दोस्त नए आया है, उसके लिए बता दू, मेरे तरफ से कोई भी बायन सेल का Recommendation नहीं होता है, मेरे तरफ से हमेसा आपको सारे चीजों को सिखाने के लिए, और सारे चीजों को दिखाने के ल लेगा, तो चलो, देख लेते हैं कौन सा कौन सा कमपनी है, इस वीडियो के अंदर, फास्ट कमपनी है, मेरे सबसे पसंदा कमपनी है, वो है BSC Limited, तो BSC आप सभी जानते है, एक Exchange है, और इंडिया के नहीं, वाल्ड के सबसे पुराना Exchange है, और वाल्ड के टॉप 10 रैंकिंग इस Exchange का नाम देखने को मिलेगा, तो BSC Limited का काम क्या है, मानके चलिए आप किसी भी कमपनी को, आपका अगर मानके चलिए कोई कमपनी है, उस कमपनी का आपको स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग करना है, अगर आपको कमपनी का मार्केट साइज बहुत छोटा है, तो उसको अप NSC में लिस्टिंग नहीं करा पाएंगे, उसके लिए आपको BSC के उपर जाना पड़ेगा, तो जो कमपनी स्टॉक मार्केट में BSC में लिस्टिंग होता है, अगर उसमें कोई ट्रेड बनता है, तो वो ट्रेड का एक कमिसन डिरिकली BSC को देना पड़ता है, और उसके साथ-साथ अगर BSC में लिस्टिंग करने के लिए जा रहा है, तो इसके लिए आपको एक्ष्टा पैसा BSC को देना पड़ेगा, तो मेरे कहना का मतलब है, BSC जैसे कमपनीस, BSC जैसे कमपनीस के उपर आपको फोकस रखना चाहिए कि कि इस कमपनी के उपर आपको high growth of potential upcoming directly market में निवेश करते हैं, तो दोना में फरक दिखिए, जितना बड़ा फरक है, अगर इस point को भी में हटा दू, तो अगर 25% भी इंडिया में निवेश करना स्टार्ट कर दिया, directly market में, तो सोचिए आज BSC को जो आप 17,000 करोड के आसफास market कर देख रहा है, वो एक लाग 17,000 पर अपको दिखेगा, देखे क्या होगा नहोगा बहुत आपको फीचर में दिखेगा, अभी साब को यह देखना है कि company का future में हिस matière का growth कितना हो सकते है, तो देखे company के performance भहूँथ ठीक ठाकिए है, company का industry पी रिशों थोड़ा सा हाई है, और company का ROC, ROI तो average level के आसपास है, इ companies के ऊपर आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा कि company का year of year basis में sales growth कितना है 34% के आसपास इसका sales growth देखने को मिला जो पहले कितना था 14% के आसपास था वो बढ़के हो चुके 34% और उसी तरीके से अगर employee की जो cost है वो देखेंगे तो company के जो employee cost है 23% से बढ़के हो चुके 19% तो इसका मतलब company के employee cost भी बढ़ा और उसके साथ-साथ company का year of year basis sales growth भी बढ़ा तो सारे points company के flavor में है sorry employee cost कम हुआ और company के sales growth बढ़ा तो इस दोनों point company के flavor में है दोनों point company को यह बता रहा है कि upcoming times में इसका growth होने का high potential है तो company के जो balance rate है उसके बारे बात करूँ तो company के reserve लगातार बढ़ती चले गए और company के पास एक रूपिया भी जी करजा नहीं है और company का net fixed asset भी बढ़ता चला गया और उस हिसाब से company का CWIP भी company के बढ़ दो करोड के आसपास देखने कर मिला अभी company के as a research के बारे में बात करूँ तो cash conversion cycles थो 36 के आसपास 36 Rs.30 के आसपास आपको cash conversion cycles दिखेगा अभी एही चीज को मैं आपके साथ और details में बात करूँ तो as a investor यहाप आपको नहीं दिखेगा तो मैं आपको यहापे दिखा देता हूँ देखिए, प्रोमोटर के पास तो कोई holdings नहीं है, और mutual fund ने क्या क्या, contingency risk को sell-up किया, और बाकी holding किस ने उठाया, मतलब FIS ने उठाया, और बाकी जो holding से, वो किस के पास है, public के पास है, public के पास 64% के आसपास holding से, तो BSC के जो chart patterns यहां पर बना था, बहुत chart patterns कुछ इस तरीके से बना था, और सांदा तरीके से target भी हुआ, देखिए, कितनी मतलब patient के साथ बना रहेंगे, तो आपको किस तरीके से फायदा मिलता है, तो एक cup with handle patterns बना, और cup with handle patterns का breakout भी यहां पर हुआ, और सांदा तरीके से देखिए, यहां पर target भी achieve भी हुआ, और एक मान भी नहीं हुआ, सिर्फ यहां पर जो अगर मैं target आपको दिखा दू, तो anti-level से अगर target तक दिखा दू, तो almost 30 days में आपको 44% के आसपास gain मिला, इतना सांदर company यहां पर target achieve भी किया है, और जिस achieve के कारण company में अच्छा खासा growth भी हुआ, और next चो company है, जिसके बारे बातकर उसके नामे, KPI Green Energy, देखिए, बहुत सारे चर्चे आपके साथ में कर चुका हूँ, और KPI Green Energy के उपर में, संडे के दिन एक वीडियो आपके साथ share भी किया हूँ, जहाँ पर in-depth KPI Green Energy के उपर बातचीत में ही आपके साथ किया हूँ, तो KPI Green Energy का growth होने का chances बहुत जादा है, क्योंकि government G20 के जो submission किया, उस जगह पर Green Energy और Clean Energy के उपर, पॉजेट के उपर बहुत ज़दा काम किया, मतलब काम बताया, कि इसके उपर Upcoming Co.JS में बहुत ज़दा काम होने वाले हैं, और सबसे बड़ी बात है, KPI Green Energy है, इसके जो मतलब figure out है, वो देखेंगे तो company का market के वाभी, 3000 क्रोड के आसपास है, peer issue एकड़म reasonable में है, ROC, ROE based है, income भी सांधार है, company का promoter के पास holding भी सांधार है, और company में weakness कहाँ पे है, company का करजा, अभी company इतना करजा क्यों लिया, बहुत समझना जोर रही है, देखें सबसे पहले company का profit and loss में चला जाता हूँ, तो company का profit and loss क्या है, इस बार company का profit and loss दो 121 करओर के आसपास हो चुगे है, तो ना माने लेता हूँ company के 110 करओर के आसपास profit and loss है, क्योंकि ये जो profit है, वो 2024 खतम होने के बाद है, आपको देखना चाहिए, तो अभी देखें, company के जो sales का growth है, वो भी बढ़ रहा है, company का profit गोड़ भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं, और एक best level में देखने को मिला है, विटन भी company धमाका दिया, और ROC भी based है, तो अभी जो करजा लिया, वो करजा किस ले लिया गया, अब ध्यान से चीज़ को देखना, company जो करजा लिया, वो करजा लिया, actually company का long term का करजा है, इसका मतलब company का project मिला, company का business मिला, और आपका मिंग यसलिए जो business मिलने वाल है, तो उस business को compete करने के लिए company के पास पैसे का जूरत है, तो उतना तो पैसा company का हाथ में नहीं है, company का profit कितना है, करिबन एकसो करोड, एकसो दस करोड और इसलिए company का project मिला, उस program को compete करने के लिए company को करजा उठाना पढ़ा, तो इसलिए company लॉंग टाम के लिए करजा उठाया, अभी company का project कितना मिला, वो भी तो देख लीजिए, company के 3rd ईसी तिवगा कितना, 147 krud, तो 147 करोड़ का प्रोजेट के लिए कमपानी को पैसे का जुरूत है तो इसले कमपानी कर्जा उठाया और दुसरी बात, कमपानी को जो, मत्र Toyota, कमपानी को जो पैसा देना वाकी है, इससे वो उधारी लिया, उसको पैसा कितना देना बागी है 227 क्रोड के आसवास इस सारे कारण के बज़े से कमपणी के उपर एक अच्छा खासा पैसा उठाए गया तो as a investor investor के बारे मात करें तो Pomotar, FIS, DS, Public Heart किसी के पास इस company का हिस्सिदरी आपको देखने को मिलेगा और रही बात company के जो KPI गीन energy के उपर जो चाट मतलब as a investor है जहाँ पर देखिए FIS के पास DS के पास कोई भी holding नहीं है FIS के पास धमा का holding है तो पहले 0 के आसपास था आज वो बढ़के हो चुके 4 परसन के आसपास और सबसे बड़ी बात क्या है Company के उपर देखिए Company के holding 54 परसन है और 50 परसन के आसपास Company के holding को pleasing करकर रखा इस दोनों point company के लिए मुझे बहुत negative लगा पहली बात company करजा जादा है boring जादा है दूसरी बात holding को वो गिर भी रख चुके है मतलब जितने गिर भी रखेंगे उतना ही company के लिए पेसर बनेगा चाहे company business सही ना कर पहे तो उसका जो share गिर भी है उस share को उसको बेचना पड़ेगा मतलब उसको दे देना पड़ेगा जिससे वो उधार लिया है तो यह points मेरे लिए मेरे सब से negative है तो इसलिए में KPA gain energy के उपर छोटे मुटे quantity के साथ hold कर रहा हूँ और जब जब इस सारे performance अच्छा दिखेगा तब में quantity अड़ करता रहूँगा और जब जब swing trading बना तो मैं अपके साथ CR भी कर चुका हो तो फिलाल के लिए कोई swing trading नहीं बना है क्योंके company एक top level में है अगर इस चीज को मैं marking करू तो company के उपर एक ही range के उपर बहुत दिनों से टेड़ हो रहा है तो इस range को याग रखेगा इस range को अगर breakout करे इस range को अगर breakout करे तो एक बड़ा थामका हो सकते है तो इसके लिए अपको integer चुरू करना पड़ेगा तो next चुरू company जिसके बारे बात करूश करना में Tata Motors देखे टाटा ग्रूप के auto sector में जो companies है Tata Motors एक company अलग level में खुद को represent कर रहा है और company ये भी बता रहा है कि 2025 खतम होने से पहले 2025 खतम होने से पहले उसका जो depth इतना ज़्यादा आपको दो साल के बाद ही देखने को मिलेगा फिलाल के लिए ये company के जो performance में एक चीज कहूँ कि company में दम है management में दम है जो company बड़ा सा बड़ा loss करते चले आये थे वो company का loss आज कम हो चुगे है अभी इस बात को भी आप याद रखना कि company का loss कम हुआ है तो कहा से कम किया वो देखना जोरूरी है क्या सही में company के sales बहुत जादा हो गया अगर मैं इसको quarterly result के बारे मत करूँ तो देखे sales में obviously increasing देखना को मिला 70,000 क्रोड से company के sales बढ़के हो चुके 1,2,000 क्रोड के आसपास तो sales में almost 30,000 क्रोड के आसपास sales increase हुआ सबसे मज़ेदार बात क्या है आप जानते हैं company इतने दिनों तक तो loss करके आ रहा थे इस बार company continuously last few quarters में continuously company profit किया और question marks यहाद है कि company ने इतना करजा कम कहा से किया जहाँ पे company के 6% के आसपास depth of equity था वो घटके हो चुके 3% के आसपास 55,000 क्रोड 78,000 क्रोड तो company ने क्या किया reserve को थोड़ा सा या फिर बेच किया company के जो reserve है उस reserve को थोड़ा सा बेचा करजे को मिटाने के लिए इसलिए company को करजे को repayment कर पाए और repayment करने के बाद company के हाग में fixed asset भी लगा कर बढ़ते चले गए और company project के उपर अच्छा कासा पैसा भी लगा कर रखे है तो आजी cash conversion cycles के बारे हैं बात कर तो company के उपर cash conversion cycles negative में देखने को मिला है और company के dateos दे के बारे हैं बात कर तो 8 दिन लग रहा था पैसा हाथ में आने के लिए और अभी 17 दिन लग रहा है पोडक्शन करने में 60 डिज लग रहा था दो मान लग रहा था दो मान अभी भी है company के जो payments करना था जिससे वो raw materials खरीदरी किये है 122 दिन लग रहा था आज वो 128 दिन लग रहा है तो सारे parameters के इसाफ से दिखा है तो Tata Motors coming years में अच्छा कासा growth करने के potential रखते है अभी रही बात इस company के mutual fund वाले के बारे में बात करो देखे mutual fund ने holding को increase किया FIS ने भी holding को increase किये और Pomotan ने पहले से जितना holding रखे थे आज भी उतना holding लेकर चल आया तो रही बात company के चार्ट मोटोस का तो में Tata Motors का आपको चार्ट पटनस दिखा दू तो अब ध्यान से चीज को देखना कि चार्ट पटन में किस तरीके से momentum देखने को मिला देखे एक patterns create हो चुके है में चलो यहाँ पर आपको चार्ट पटन दिखा दे तो और भी आपको clear हो जाएगा टाटा मोटोस में आपको एक बाद चार्ट पटन दिखा दे तो हाँ अभी ठीक है यह चार्ट पटन कुछ इस तरीके से बना company के उपवर एक soldier create हो उसके बाद soldier उसके बाद big head बना उसके बाद soldier बना और breakout भी हुआ और उसके बाद target मेरे जो target है वो 700 रुपीज के आसपास है तो target के नजदीगी है तो target जब मिलेगा तो मुझे 31% के आसपास target मिलेगा तो मैं जब से anti हुआ हूँ तब से मैं आपके साथ video भी share किया हूँ और मैं आपको बार-बार यही चीज बोलता हूँ कि किसी भी company इसके पूर आपको अगर काम करना है तो please आपके research की हिसाब से करिए मैं जितने सारे टेकनिके लिए चार्ट में आपके साथ share कर रहा हूँ वो education purpose में है मेरे तरफ से कोई भी buy and sell का recommendation कभी नहीं होगा तो next चो company जिसके बारे बात कर उसका नाम है सूरिया रस्मी लिमिटेट तो सूरिया रस्मी लिमिटेट जो है वो एक देखा जाए तो एक steel manufacturing company है और इस company के उपर एक बहुत बड़ा update आया कि company एक announcement कर चुके है वो वी split का हर पांस share में आपको 10 शरी और 10 का इसका फ्रेस बारपस में अगर आपको काम करना है तो प्लीज research करके ही काम करना तो वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक करना दोस्तों को share भी करना चनल को subscribe भी करना बितने एक्स वीडियो में तब तक लिए अच्छे सरीए अपने ख्या लखिए धन्यबाद